भोले नात से कुछ भी मांगों वो दे देते हैं हाँ जिनके यहाँ पैसा आता हो रुकता नहों वो ग्यारा अक्षत चावल तूटे नहों पंचाक्षर मंत्र पढ़ करके भगवान सिव लिंग पर 21 दिन तक रोज चड़ावें उनके यहाँ लक्षमी की वर्षात होगी खोब धन आवा गमन होगा और इस्तिर्वी होगा धन चावल के चड़ाएं चारी चवदा भुवन देव और दीप के चड़ाएं सातों दीप के देव जिनका घर न बन रहा हो वो भगवान सिव लिंग के पास में 21 दिन तक ही का दीपक जलावें और एक माला पंचाक्षर मंत्र का जब करें ना याद हो तो लिखा लेना उनका बहुत जल्दी घर बन जाता है बेलयो दतूर के चड़ाएं से पुद्धी जे जो विद्यार्थी पढ़ने में कम्योर हो ग्यारा बिल्ल पत्र रोज भगवान सिव लिंग पर पंचाक्षर मंत्र पढ़कर के चड़ावें वो विद्यार्थी विद्याले में नंबर एक में आएगा बेलयो दतूर के चड़ाएं से बुद्धी देवी और तेल के चड़ाएं से सत्रुन कुमारत हो एक तेल आता है उस तेल को भगवान का मंद्र पढ़कर के चड़ाव सिवजी पर तो सत्रु का नास हो जाता है लेकिन तेल का नाम हम बताएंगे कता ही नहीं क्यों जरा दिवरानी जिठानी हम खट पड़ भई जानों सवेरे से शुरू बोले तेल के चड़ाएं से सत्रुन कुमारत हर हर कहें से आप हरी से मिलाएं दें तूठ के चड़ाएं से बुत्र सुख देत हो जिने पुत्र चाहिए हो वो इस्त्री भगवान सिवलिंग पर नित्त दूद की धार पंचाक्षर मंत्र बढ़ करके चड़ावें स्रेश्ट पुत्र की प्राप्ति होती है